नमस्कार मेरा नाम है गौतम कुमार और आप देख रहें यूज प्यार लाइव निगम कर्मियों द्वारा लगातार हरताल किया जा रहा है हम मौजूद है इस वक्त भाज़वा कार्याले के बाहर जहां निगम कर्मी अंदर सहनावाज हुसान से मिलने आये थे और उन्हें ब का पद खतम कर दिया गिया है उसको दीजिए क्योंकि हम लोग इतना दिन से सर्विस कर रहे हैं हम लोग को पेमेंट कम है तीन साल से तीन रुपया तक बढ़ोतरी नहीं हुआ और हर्ताल में हम लोग गए इसलिए हम लोग यहां आये हुए थे उसके बाद अचानक हम लोग कर देंगे कर देंगे कर देंगे कभी किसी को लाँ अगले बार सीला मैडम सीटा साव सब लोग बोले थे कि आप लोग के मिलेगा लेकिन फिर नहीं मिला मेर द्वारा कुछ आस्वासन दिया जा रहा है अभी तो कुछ नहीं दिया जा रहा है अभी तो सिर्फ हम लोग हर्ताल पर चल रहे हैं कोई आस्वासन ही नहीं है हम लोग एक ही मांग है निवती यानि परवानियंट करना अगर निवती नहीं करेंगे तो हम लोग हर्ताल नह तो जीवन है। जली नहीं है तो जीवन कहा है। हम लोग इतना टूटी करके इतना मेंद करके जंता कुछ पानी पीट देते हैं। अगले लोग हमारा निगम का सफाई करवाता है। लेकिन उसके बदले हमलोगे क्या मिलता है। 9000 रुप्या। प्रण्ट लाइन वारियर्स कोरोना काल में आप लोगो फ्रंट-लाइन वारियर्स के रूप में देखा गया फिर भी आप लोगों को ऐसा बेवार सरकार के दोरा किया जा रहा है एक बात बता देते हैं भी आप भाजपा कर्याले में हम आये थे इन्हीं के परधान मंत्री हैं जो बनारस में सफाई करमचारी के चरंद होते हैं असर पर लगाते हैं वही नेता जी हैं जो देखिये बाहर हैं वहम लोगों गेट से बाहर कुट्टा के तरह भागा दी हैं आप लोग आये थे यहां ग्यापन से अपने मिठाई खिलाने सामानित करने आए थे नहीं हम लोग कुछ इनके खिलाप धरना परतर तरह को तरुबं अपना जान के जोखिम में डाल के फिर भी लोग हम लोगों को गेट से बाहर कर दिया है अनिश्चित कालीन हर्ताल है यह चलेगा यह लोग बात सुने या नहीं सुने हर्ताल जारी है तो आपने सुना क्या कुछ कहना है हम आपको बता दें कि करोना काल में सफाई कर्मियों को फ्रंट लाइन वारियर्स का दर्जा दिया गया था कैमरा मैन अमित के साथ मैं गौतम कुमार न्यूस प्यार लाइव पटना